Bihar में Lockdown से जुड़ी इस वक्त की जो सबसे बड़ी खबर है वो आपको दे दें। Lockdown फोर पर भी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला सुना दिया है। Bihar में एक बार फिर से Lockdown की अवधि को बढ़ाया गया है एक सप्ताह के लिए। इस वक्त की ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के बैठक के बाद ये बड़ा फैसला लिया है। Bihar में 8 जून तक Lockdown रहेगा। इस वक्त की ये बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। सबसे पहले मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का ट्वीट आपको दिखाते हैं। cm nitish kumar ने ट्वीट कर बाकायदा इस बात की जानकारी दी है कि Bihar में अगले एक सप्ताह के लिए Lockdown को बढ़ाया गया है। ट्वीट करते हुए मुख्यमंत्री ने लिखा, कोरोना संक्रमण को देखते हुए Lockdown को एक सप्ताह अर्थात 8 जून 2021 तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है, परंतु व्यापार के लिए अतिरिक्त छूट दी जा रही है। सभी लोग मास्क पहने और सामाजिक दूरी बनाए रखें। देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने ट्वीट में बड़ी बातें कही है कि व्यापार के लिए अतिरिक्त छूट दी जा रही है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको दे रहे हैं। Bihar में Lockdown फोर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बड़ा फैसला लिया है। क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक के बाद cm nitish kumar ने बड़ा निर्णय लिया है कि Bihar में अगले एक सप्ताह के लिए और Lockdown की अवधि को बढ़ाया गया है। अब 8 जून तक संपूर्ण Bihar में Lockdown रहेगा। देखिए, आपको बता दें, इससे पूर्व मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सुबह सुबह ही क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप के साथ बैठक की। मुख्य सचिव की अध्यक्षता में बैठक हुई और बैठक के बाद यह निर्णय लिया गया कि जिस तरीके से लगातार संक्रमण दर में गिरावट देखी जा रही है, Lockdown को अगर और थोड़ा बढ़ाया गया तो Bihar में संक्रमण से मुक्ति मिल सकती है। और यही वजह है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एक बार फिर से सात दिनों के लिए Lockdown को बढ़ाने का फैसला लिया। इससे पूर्व एक जून तक Bihar में पूर्ण Lockdown था। आज मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने जो फैसला लिया है, अब से कुछ ही देरों के बाद जो गाइडलाइंस है Lockdown फोर की वो जारी कर दिए जाएंगे। लेकिन सबसे जो बड़ी बात है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने खुद ही अपने ट्वीट में इस बात की जानकारी दी है कि व्यापारिक कारोबार के लिए सीधे तौर पे कहा है कि थोड़ी छूट मिलेगी। हालांकि छूट क्या होगी ये तो देखने वाली बात होगी, लेकिन जो सूत्रों के अनुसार खबर है वो आपको बता दें कि जो Bihar में कारोबार से जुड़े हुए लोग हैं उनके लिए राहत की खबर हो सकती है, क्योंकि जिस तरीके से लंबे समय से Bihar में Lockdown को लेकर सभी दुकानें बंद हैं, सभी कारोबार ठप पड़े हैं, कहीं ना कहीं उसे अब चालू किया जा सकेगा Lockdown फोर में। हालांकि अब आगे क्या होगा ये भी देखने वाली बात है, लेकिन फिलहाल जो बड़ी खबर है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी है। देखिए, जो सूत्रों के अनुसार जानकारी हम आपको दे दें, जो जानकारी यह सामने आ रही है, खबर यह है कि दुकानों को भी खोला जाएगा और साथ ही बाजारों से भी संबंधित जुड़ी हुई छूटें भी कुछ न कुछ मिलेगी और जो ई पास से जुड़ी हुई छूट है उसमें भी मिलेगा। यातायात को लेकर भी कहीं ना कहीं थोड़ी सी छूट देखने को मिलेगी और इन तमाम बातों को गौर करना होगा, देखना होगा जब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से अब गाइडलाइंस जारी किए जाते हैं Lockdown फोर को लेकर। लेकिन फिलहाल जो बड़ी खबर है, Bihar में एक बार फिर से Lockdown की अवधि को बढ़ाया गया है। अगले सात दिनों के लिए 8 जून तक Bihar में संपूर्ण Lockdown रहेगा। आप Today Bihar News के साथ बने रहे। धन्यवाद।